श्वय पेदर शुकूँ, कुछ ऐसा कारे आप अपने भूत काल में कर चुके हैं, जो अत्यंत गोबनी है और जिसका पश्चताप आपके दिमार्थ और दिल में बना रहता है, तो आपके अंतह करण में बार बार प्रगट हो जाता है, ऐसी कंडीशन है कि आपने पाश्ट मे किसी को सता दिया, किसी से कोई हग छीन लिया, या कुछ भी ऐसा पाप किया है जो आप लोगों से बता नहीं पाते, लेकिन अंदर अंदर वो पाप आपको कचोटता रहता है, या एक कंडीशन और भी है कि जब आप जाने अंजाने में कोई बूत काल में पाप कर देते हैं और उस पाप रड के कारण आपका भविश्य खराब हो जाता है, तो उससे भी मुक्ति पाने का उपाएबादा इसी भी बुद्धवार को पीतल के पात्र में आपको बदाम का तेल भरना है, बड़ा महगा लगेगा, लेकिन इसे करिएगा, या आपकी मानसिक स्थिती को याद करके अपने चेहरे को देखिएगा, और चेहरा देखने के बाद उस तेल को किसी पीपल के ब्रिक्ष के पास रखके आईएगा, तीन महीने में एक बुद्धवार आपको करना है, आपका पाश्ट में किया हुआ दोश आपके मनो इस्तिती को छोड़ के चला जाएग और आप दोश मुक्त भी हो जाएगे, धन्युक्त